नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अभिशेक और आप देख रहे हैं इन्फुरू अभिशेक चनल जी आँ दोस्तो आज मैं बात करूँगा CNG की जी आँ CNG और CNG किट के बारे में जी आँ दोस्तो अगर आप अभी भी अपनी गाड़ी में CNG किट लगवाने के लिए यानि कि इस्टॉल करने के लिए अगर आप सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगा आए हैं जी हां दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा कि CNG रेट क्या है और उसके बाद CNG किट की रेट क्या है जी हां दोस्तो और आज ही रेट में जब पेट्रोल और CNG बिल्कुल इक्वल हो गए हैं तो क्या आज आपको CNG लगवानी चाहिए जी हां CNG किट लगवानी चाहिए तो दोस्तो आज मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूँगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि COVID काल से लेकर और आज तक CNG रेट कितने कम हुए है दोस्तो अगर आप इस वीडियो चैनल पर नहीं आए हैं तो जल्दी से वीडियो को सब्स्राइब कर दिजे और पाईए लेटेस्ट वीडियो इन्फो गुरूप के साथ तो दोस्तो स्टे टूइन इन्फो गुरूप अभिशेग दोस्तो CNG पूरे देश में आज आसानी से उपलब्ध है जी हां दोस्तो अलग-अलग राजियों में टैक्स और दूरी के साथ से CNG कहीं सस्ती और कहीं महंगी होती है कहीं 5 रुपे सस्ती या कहीं 5 रुपे महंगी लेकिन अगर मैं बात करूँ CNG की तो आज की डेट में CNG लगाना फायदी का सौदा है दोस्तो CNG पूरे देश में सबसे सस्ती सिर्फ दिल्ली में मिलती है जी हां दोस्तो अगर हम किसी और राज्य की बात करें यानि कि अगर आपके नेरेस्ट कोई भी स्टेट है और दिल्ली बराबर में है तो आप देखेंगे कम से कम 10 से 15 रुपे सस्ती आपको दिल्ली में मिलेगी क्योंकि ये commercial स्टेट है और सबसे बड़ी बात एक और है आज अकर हम बात करें CNG किट के बारे में अगर आप CNG किट लगवाना चाह रहे हैं तो आपके सामने यहाँ पर तीन आप्शन मिलेंगे जी हाँ दोस्तो सबसे पहला ओप्शन जो मिलेगा वो मिलेगा Chinese किट का आप देखते होंगे कई टैक्सी जो चलती है वो ज़्यादा तर सस्ती CNG किट की वज़े से क्या करते हैं कि वो Chinese किट को इंस्टॉल करा लेते हैं दोस्तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दू कि यह बिल्कुल भी सेफ नहीं है चाइनिस किट में सलेंडर से लेके और किट तक टोटली जितना प्रोसेस है वो अंसेफ है मैं कभी भी आपको चाइनिस किट को जो अनेम से आती है कोई उसमें नेम ऐसा टस्टेड नहीं होता है और ये भी आप ध्यान रखेगा कभी भी मैं आपको इस किट के लिए यानि कि चाइनिस किट के लिए बिल्कुल भी रेक्वेंट नहीं करूँ दोस्तो अब बात आती है मीडियम गैस किट की अगर आप C&G किट में मीडियम यानि के मीडियम रेंज में अपनी किट को इंस्टॉल कराने की सोच रहे हैं तो यहां पर आपको काफी आप्शन मिल जाएंगे जियां दोस्तो इंडियन किट में आपको सबसे पहला नाम आएगा मीजो का फिर उसके बाद आएगा आपका मोटो जैन का उसके बाद गोल्ड एफस है डीजी फ्यूल है इग्रीन है इसके बाद आपका यूरो टेक है और उसके बाद गैस टेक है दोस्तो इन सभी इंडियन कंपनी की किट आप अपनी गाड़ी में इंस्टॉल करा सकते हैं लेकिन एक चीज़ का ध्यान आपको रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है इंडियन किट्स इटालियन किट्स की तरह नहीं होती यहाँ पे आपको बार-बार एक साल में, दो साल में, तीन साल में बार-बार जब भी आपका गाड़ी का माइलेज कम हो जाएगा आपको मैप सैटिंग करानी होगी बार-बार अपनी गाड़ी में लैप्टॉप लगवा के उसको 2500, 300, 500 रुपे दे के और वो मैप सैटिंग करानी के बाद ही आपकी वो गाड़ी अच्छा मेलेज देगी यह धियान रखेगा, इंडियन किट अच्छी है, सौफ्ट्वेर भी ठीक है आपको हर किसी CNG जो फिट्मेंट सेंटर है, वहाँ पर या फिर गाड़ी को जो CNG किट की सेटिंग करते हैं, उनके यहाँ पर आपको इस तरह की किट इजली मिल जाएंगी वहाँ पर सौफ़ेर मिल जाएंगे, लेकिन इंडियन सौफ़ेर जो है, वो इजली आपको मिल तो जाएंगे काफी सस्ता भी पड़ता है, लेकिन उसकी जो accuracy है Italian kit से 19 है तो दोस्तो अगर आप medium segment में जाना चाहेंगे, तो यह दिखेगा, kit अच्छी है लेकिन उसमें आपको accuracy नि मिलेगी, Italian kit से 19 ही मिलेगी दोस्तो अब हम बात कर रहे हैं Italian kit की जियां दोस्तो इटालियन किट में सबसे उपर जो नाम आता है वो है लोवेट होगा अगर आप अपनी फोर्ट गाड़ी में या फिर आप नेक्सोन में टाटा में या फिर किसी महेंगी गाड़ी में आप चा रहे हैं कि मुझे CNG किट लगवानी है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा लोवेटो को जी या इसमें आपका ब्लू ESR आती है इसके बाद आपकी OBD2 आती है दोस्तो ये ध्यान रखे का OBD2 आप अगर बड़ी गाड़ी में लगवा रहे हैं आपको जल्दी से map setting करानी नहीं पड़ेगी ये जरूर आपको ध्यान रखनी बात है और दोस्तो अगर हम बात करें अब इटालियन की या मीजो की इंडियन की rates की तो अभी मैं आपको इसके rates के बारे में बता दोस्तो अब बात करते हैं CNG kit के rate के बारे में जी आँ दोस्तो आपको जानकारी के लिए बता दूँ के CNG kit अब पहले से 5-7,000 रुपे सस्ती हो चुकी है जी आँ दोस्तो अब आप पूछ रहे हैं इसका कारण क्या है दोस्तो कारण मैं आपको बता देता हूँ कोविट काल में cylinder की shortest थी कुछ parts की shortest थी जिस वज़े से CNG का rate जो CNG kit का rate था वो काफी महगा था लेकिन अगर हम अब की बात करें तो CNG के rates भी काफी उपर हो गए हैं जहां CNG दिल्ली में 45 रुबे थी आज की rate में वो 72 रुबे, 65 रुबे, 68 रुबे चल रही है तो दोस्तो कहीं न कहीं CNG के rate भी effect कर रहे हैं CNG kit के rate पर तो दोस्तो आज का लोगों का रुजहान CNG kit के rate पर थोड़ा कम है, जी हां दोस्तो तो खाली अगर हम बात करें CNG kit के बारे में तो यहां पर लोगों का रुजहान कम इसलिए ही है क्योंकि CNG का rate भढ़ चुका है, दोस्तो अगर मैं बात करूं आज की बात तो आज अगर पेट्रोल 100 रुपे है और CNG भी 100 रुपे है तो दोस्तों CNG आपको सस्ती पड़ती है वो क्यूं वो मैं आपको बताता हूँ वो इसलिए कि जैसे एक वैगेनार को ले लेते हैं वैगेनार अगर पेट्रोल पर यानि के 100 तो वहां पे वह आपको क्लेम करते हैं कि आपको 20 से 22 का माइलेज ही आपके पास आएगा लेकिन अगर आप लॉंग रूट पे जाते हैं तो वैगेनार जो 12 का एवरेज पेट्रोल पे देती है 12 में 13 का एवरेज भी नहीं देती है वह जो गाड़ी है वह आपको 25 से 28 भी CNG घाटे का सोदा नहीं है दोस्तो अब चलते हैं CNG किट के रेट के बारे में जी हां दोस्तो अगर हम Chinese किट की बात करें तो Chinese किट इसली आपको 25 से 30 जार रुपे में आसानी से इंस्ट्रॉल हो जाएगी लेकिन वो भी बहुत रिस्की है दोस्तो मैं कभी भी आपको उ इजो, गैस्टैक, यूरोटैक, ईग्रीन तो इस तरह की अगर आप किट्स लेते हैं तो वहां पे जो किट आपको 42 में इंस्ट्रॉल होती थी, जी हां दोस्तो यहां पे इंस्ट्रॉल की बात यह है कि इसमें एडवांसर इसी रेट में ही है और वो जो आपका 42 में वो सेम डिफ्रेंस यहां पर आ गया है तो अगर आप इंडियन किट इंस्टॉल कराना चाहते हैं तो पांस से साथ हजार रुपे आपका सीधे यह बच रहे हैं जियां दोस्तो यह मौका है आपका CNG किट लगवाने का माइलेज बहुत बढ़ी आता है और सबसे अच्छी बा है जियां दोस्तो यह सब इंक्लूटेड है यानि के अगर आप ट्राइ करेंगे तो 35 में भी आपको इनियन किट इंस्टॉल हो जाएगी दोस्तो एक चीज़ का ध्यान रखेगा अगर इंडॉस्मेंट की बात है तो इंडॉस्मेंट के लिए आपको अगर खुद जाएंग चाहे कोई कितना भी मना कर ले लेकिन आज की डेट में एजेंट्स हैं वह आपको 4,000 में इसली आपको इंडॉस्मेंट कराके देंगे आप जब भी जाएंगे तो आपको इसली यह एजेंट मिल जाएंगे या आप जहां से जिस cng fitment center से आप cng fit करा रहे हैं उनी से आप कह दोस्ते हैं आज मैं आपको उसका जवाब भी दे रहा हूं वह यह है कि bs6 में अभी तक कोई update नहीं आई है आने वाले टाइम में bs6 में भी cng kit लगने जा रही है आप देखेंगे काफी बड़ा काम होगा और cng वालों को भी होश नहीं मिलेगी इतनी cng kit लगने वाली है जिया दोस्तो अभी जैसे ही bs6 में कोई भी update आएगा तो दोस्तो मैं short बना के डाल दूँगा जिसे आपको hand to hand इसके बारे में पता चल जाया है दोस्तो अब हम बात करते हैं italian kit की जिया दोस्तो जो premium kit लाती है दोस्तो brc की अगर हम बात करें तो जहां पर ये 55,000 रुपे की range में मिल रही है जी हां दोस्तो इसमें एडवांसर इसमें included है एडॉस्मेंट के लिए अगर आप एडॉस्मेंट करेंगे तो एडॉस्मेंट के लिए आपको 1000-4,000 रुपे का charge मिलेगा लेकिन अगर हम बात करें ब्यार्सी की तो ब्यार्सी परफेक्ट यानि के 40-45,000 रुपे में बहुती बढ़िया इटालियन किट आपको सिर्फ मिल रही है 55,000 रुपे की जगा 40,000 अब हम बात करेंगे लुवेटो की जी हां दोस्तो लुवेटो में दो segment आते हैं एक EXR Blue जो पहले 55,000 रुपे की ती आज आपको 48-50,000 रुपे की range में मिल रही है और एक बात करेंगे COPD-2 जी हां दोस्तो जो आप Nexon में, Ford की गाड़ियों में या बड़ी गाड़ियों में लगाते हैं दोस्तो ये kit आपको easily पहले अगर हम lockdown या उसके बात की बात करें तो 70-70,000 में 68-70,000 में इंस्टाल होती थी लेकिन आज अगर हम बात करें ये आपको 50-52 50-53,000 रुपे की रेंच में विद एडवांसर आपका इंस्टाल हो रही है आपकी गाड़ी में इसके बाद आपको अगर RTO पे जाके 1000 रुपे में आप एंडॉस करा सकते हैं तो बैस्ट है नहीं तो आप किसी भी एजनेंट से 4000 रुपे देके आप easily एंडॉस्मेंट करा सक करते हैं तो दोस्तों यहां पर इटालियन के लिए मैं आपको सिर्फ दो ही किट के बारे में बताऊंगा BRC और Lovato में भी दो किट आपको मैंने बताई और परसनली मैं आपको यही रेक्मेंट करूंगा कि चाइनिस किट से आप दूर हो जाएए चाइनिस किट बिलकुल भ अब ही होती है अभी मैंने पिछले कुछ वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने CNG Blast की वीडियो डाली थी अगर आपने वह ब्लास्ट की वीडियो नहीं देखी है तो एक बार आप मेरी प्रिवियस वीडियो में आप देख सकते हैं दोस्तों यह सब चाइनिस किट में और हूब है अगर हम इंडियन की बात करें इंडियन के बिल्कुल security होती है लेकिन उसमें अगर आप करें तो वहां पर आपको सिफ- accuracy में फर्क मिलेगा, बार-बार आपको map setting करानी होगी, अपने जो fitment center है उनके laptop से, और अगर हम तीसरी बात करें, Loveto की, Loveto और BRC, यह Italian kit है, तो यहाँ पर premium segment आपको मिल रहा है, और सबसे अच्छी बात है, कि जो आपको 55,000 या 70,000 में मिल रही थी, आज वो 50,000 वाली 42,000 में मिल रही है, और जो आपकी 70,000 की थी, वो आपको 52,000 या 55,000 तक में आपको मिल रही है, दोस्तो, Loveto को मैं सबसे ज़्यादा आपको recommend करूँगा, यहाँ पर आपको mileage भी अच्छा मिल रहा है, और सबसे बड़ी बात यह है, कि आप बड़ी गाड़ी में direct injection और यह सब चीजों के साथ easily लगा सकते हैं, कोई भी उसमें कोई भी problem नहीं है, तो दोस्तो, यह जो price मैंने आपको बताए है, यह 12 kilo cylinder में है, अगर आप इसको 14 kilo cylinder में लेना चाहते हैं, तो सिर्फ आपको 1000 रुपे extra देना होगा, अगर आपकी गाड़ी में आपकी जो boot space है, उसमें अगर आपको थोड़ा सा भी जगा आपको extra लग रही है, तो आप इसली आप fitment center वाल आपको बता देगा, कि यहां पर 12 kilo की जगा 14 kilo का cylinder भी आप install करा सकते हैं, तो मेरे कहने के बाद भी अगर आप Italian kit install नहीं करा रहे हैं, आपको लग रहा है कि इसका budget बहुत ज़्यादा है, फिर भी आप Indian kit लगवाना चाहरे हैं, तो दोस्तो मेरी एक सला है, कि आप Maruti या Hyundai की अगर आपकी पास गाड़ी है, तो वहाँ पर आप Indian kit को use कर सकते हैं, तो आपका kit का पैसा लग रहा है, वो आपका साल, एड़ साल में, अगर गाड़ी जादा भी चलाते हैं, तो आपका 6 महीनी के बराबर आजाता है, तो दोस्तो मैं चाहूंगा कि आप Italian kit ही अपनी गाड़ी में install कराएं, दोस्तो अगर अभी तक आपनी चैनल को subscribe नहीं किया आता हूं, तब तक के लिए मुझे इजाद दीजिएगा, जय हिंद, जय भारत